सब्सक्राइब कीजिए Techy Ji चैनल को, बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट Video सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आप जानते हो कि Maintenance की हेल्प से हम अपने टाइम एंड कॉस्ट दोनों को सेव कर सकते हैं। और दोस्तों, मैंने आपको लास्ट Video में Maintenance का introduction, history, activity, objective, challenges and इसके इम्पोर्टेंस बताए थे। यदि आपने वो Video नहीं देखी है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहां जाके Video चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, इस Video में मैं आपको Maintenance के टाइप्स बताने जा रहा हूँ। सो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Ashok kumar है, आप देख रहे हैं Techy Ji। Let's start this video. Basically maintenance हमारे टू टाइप्स के होते हैं। First is planned maintenance and second is unplanned maintenance. Planned maintenance को हम प्रोएक्टिव Maintenance भी कहते हैं और Un-Planned Maintenance को हम रिएक्टिव Maintenance भी कहते हैं। और सबसे पहले हम डिस्कशन करते हैं Planned Maintenance के बारे में, यानी कि रिएक्टिव Maintenance के बारे में। इस Maintenance में हम सब इक्विपमेंट की पहले से ही एडवांस में प्लानिंग कर लेते हैं कि हमें इसका Maintenance कब करना है और इसका इंस्पेक्शन कब करना है, कब इसकी हमें सर्विस करनी है और इसका Maintenance कौन करेगा और इस पर कौन सा Maintenance का मेथड अप्लाई करना है, मतलब इस पर हम किस टाइप का Maintenance करेंगे, ये हम सारा पहले से ही एडवांस में प्लानिंग कर लेते हैं। और ये इक्विपमेंट की नीड को फुलफिल करता है। इससे हमें इंश्योर होता है कि हमारा इक्विपमेंट करेक्टली वर्क कर रहा है और जिससे कि हमारा डाउन टाइम और ब्रेकडाउन दोनों मिनिमाइज होते हैं। डाउन टाइम क्या होता है हमारा? Amount of time equipment not in operation, means जब हमारा इक्विपमेंट कोई ऑपरेशन में नहीं है उस टाइम को हम डाउन टाइम कहते हैं। ऑलमोस्ट Preventive maintenance क्या होता है हमारा? Planned Maintenance होता है। Preventive maintenance ऑलमोस्ट हमारे Planned Maintenance होते हैं। और हमारे Planned Maintenance बेसिकली फोर टाइप्स के होते हैं। इसको हम predictive maintenance, preventive maintenance, implement maintenance, sorry improvement maintenance and corrective maintenance, ये हमारे फोर टाइप के Planned Maintenance होते हैं। अब हम इसके सेकंड टाइप के बारे में डिस्कशन करते हैं। सेकंड टाइप है इसका Un-Planned Maintenance. इसे हम रिएक्टिव Maintenance भी कहते हैं और इसे हम रन टू फेलियर Maintenance भी कहते हैं। ये हमारा एक ओल्डेस्ट टाइप का Maintenance है, इसे हम पहले यूज़ किया करते थे। Planned Maintenance में हमारे पास में प्लान अवेलेबल होता है पहले से ही, उसी प्लान के अकॉर्डिंग हम Maintenance करते हैं, उस प्लान के अकॉर्डिंग ही हम एक्शन लेते हैं। लेकिन Un-Planned Maintenance में हमारे पास में कोई प्लान अवेलेबल नहीं होता है, इस पर हम ये अनएक्सपेक्टेडली होता है। इसमें कुछ पार्ट जब डैमेज हो जा-, हो जाता है तभी हम Maintenance करते हैं। इसे हम कुछ unscheduled maintenance भी कहते हैं। और ये Maintenance three to nine times more expensive होता है हमारे Planned Maintenance के कंपैरिजन में। क्यों होता है? क्योंकि हमें एम्प्लॉयज़ को ओवर टाइम देना होता है। और क्यों ओवर टाइम देना होता है? क्योंकि उसका, उसमें हमें ये नहीं पता होता कि इसको करने में, इसको रिपेयर करने में, रिप्लेस करने में कितना टाइम लगेगा।
इसलिए हमारा जो ओवर टाइम देना पड़ता है हमें एम्प्लॉयज़ को, तो वो हमें एक्सपेंसिव पड़ता है इसलिए। और दूसरा, हमारे इसका जो पार्ट्स है वो अर्जेंट नीडेड होता है क्विकली, इसके लिए हमने हमें सेपरेटली एक पार्ट परचेज करने के लिए परचेजर को मार्केट में भेजना होता है, जो कि हमें फिर ये इसका पार्ट भी और एक्सपेंसिव होता है। और हम हमें इसके लिए क्विकली टेक्नीशियन को भी बुलाना होता है। यदि हमारे पास में टेक्नीशियन अवेलेबल नहीं है तो वो टेक्नीशियन भी सडनली अवेलेबल नहीं होगा, जिसकी वजह से डाउन टाइम बढ़ेगा और हमारा जो टेक्नीशियन है वो भी हमारा एक्सपेंसिव होगा, वो अपने उस जो चार्ज है उसका कॉस्टली होगा, उसका आने का जो चार्ज है वो सब उसमें इंक्लूड करके लेगा, जो भी वो एक्सपेंसिव होगा मीन्स। और इसमें हमारा जो डाउन टाइम है उसका कोई प्लानिंग नहीं होती, वो अनप्लान्ड होता है, उसको एक दिन भी हो सकते हैं, दो दिन भी हो सकते हैं मशीन को ख़राब हुए, क्योंकि इसमें डाउन टाइम की कोई प्लान नहीं होता है। और यदि मशीन का एक पार्ट डैमेज हो गया है तो वो हमारे दूसरे पार्ट को भी डैमेज कर देगा Un-Planned Maintenance में। सपोज जैसे कि हमारी शाफ्ट में बैरिंग लग रहा है, यदि हमारा बैरिंग डैमेज हो गया डैमेज हो गया है सॉरी, तो उस वो हमारी शाफ्ट की बैरिंग शीट को काट देगा। यदि हम उसको फिर भी रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, हमने ध्यान नहीं दिया, तो वो हमारी शाफ्ट एक दिन वो खुल के नीचे गिर जाएगी, जिससे हमारी और मशीन के इक्विपमेंट डैमेज होंगे, ऑपरेटर की सेफ्टी कम होगी, एक्सीडेंट हो सकता है। तो ये सब चीज़ें Un-Planned Maintenance में हैं, जिससे कि हमारी मशीन की अवेलेबिलिटी और प्रोडक्शन लॉस, प्रोडक्शन सॉरी अवेलेबिलिटी और प्रोडक्शन बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है। अब हम बात करते हैं Un-Planned Maintenance में और अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस में क्या डिफरेंस है। Un-Planned Maintenance और अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस बोलने में तो थोड़े सिमिलर से लग रहे हैं, लेकिन इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है। जैसे कि Un-Planned Maintenance क्या होता है हमारा, अनएक्सपेक्टेडली होता है, इसमें कोई पार्ट्स हमारा डैमेज हो गया तो हम उस पर एक्शन लेते हैं, उसको रिपेयर कर देते हैं। और अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस क्या होता है हमारा, अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस होता है हमारा मीन्स हमारे पास हमारे पास में उसका प्लान तो अवेलेबल है, लेकिन उसका स्पेसिफिक टाइम नहीं पता हमें, वो हमारा अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस होता है। फॉर एग्जांपल सपोज हमें डीजी की सर्विस करनी है, तो डीजी की सर्विस होती है सपोज हमारी 250 आवर्स पे, 250 आवर्स पे, तो डीजी की सर्विस के लिए हमें ये पता है कि इसकी 250 आवर्स पे सर्विस होगी, कितनी कॉस्ट लगेगी, क्या स्पेयर पार्ट्स यूज होंगे, कितना टाइम लगेगा, और तो ये सब हमें ऑलरेडी इन, हमें इन सब का पता है, मीन्स हमारे पास में एक प्लान अवेलेबल है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि 250 आवर्स इसके कब होंगे डीजी के, इसलिए हम इसे अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस कहते हैं। और इस अनशेड्यूल्ड मेंटेनेंस में हमें कोई टेक्नीशियन भी असाइन नहीं किया हुआ होता। Un-Planned Maintenance टू टाइप्स के होते हैं, Emergency maintenance और Breakdown maintenance. Emergency maintenance हमारा क्या होता है, फेल्ड मशीन को जल्द से जल्द उसकी ऑपरेशनली इफिशिएंट वर्किंग कंडीशन में लाने के लिए हम Emergency maintenance करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमें कोई प्लम्बिंग लीक हो गया है, या कोई फायर एक्सीडेंट हो गया है, या लिफ्ट या एलिवेटर में कोई ब्रेकडाउन हो गया है, या कोई हमारे जो लाइव केबल्स की लाइन है वो डैमेज हो गई है, ये सभी हमारे Emergency maintenance के एग्जाम्पल्स हैं।
अब हम बात करते हैं Breakdown maintenance की। Breakdown maintenance कब होता है हमारा? जब कोई पार्ट्स बिल्कुल ब्रोकन हो जाता है, टूट जाता है, तब हम Breakdown maintenance करते हैं। और ये हमारी हाई हाई सॉरी ये हमारी हाई मॉनिटरिंग इशू को जनरेट करता है और ये हमारे Maintenance स्ट्रेटजी के लिए सुटेबल नहीं है। और दोस्तों, अब हम नेक्स्ट Video में अपने Planned Maintenance के टाइप्स के बारे में डिस्कशन करेंगे। I hope दोस्तों आपको ये Video पसंद आया होगा। यदि आपका कोई सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। यदि आपने इस Video को लाइक और Share नहीं किया है तो लाइक भी और Share भी कर दें इस Video को, यदि और Subscribe करना ना भूलें। और दोस्तों नेक्स्ट Video में मिलते हैं।